ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको पितृपक्ष की जो एकादशी आती है, पितृपक्ष की एकादशी होती है जिसे इन्दिरा एकादशी कहते हैं, उसके उपाय बताने वाला हूँ। भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूँगा। साल में सोलह दिन पितृपक्ष के आते हैं और ये बहुत बड़े दिन होते हैं। इन दिनों में पितरों की पूजा करना बहुत ही जरूरी होता है। इन दिनों में सभी शुभ कार्य बंद होते हैं, लेकिन पितरों की पूजा और उपाय, जाप, अनुष्ठान, इनका बड़ा महत्व होता है। दान पुण्य का बड़ा महत्व होता है। तो पितरों की पूजा आपको प्रतिदिन करनी है। कुछ नियम होते हैं, जैसे प्रतिदिन तर्पण करना पितरों के नाम से, ब्राह्मण भोजन कराना, दान करना। तो इस दिन सबसे पहले सुबह स्नान करने के बाद में लड्डू गोपाल जी को स्नान कराएँगे। स्नान कराते समय कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मा ने प्रणत कलेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः, ऐसा कह करके भगवान को स्नान कराएँगे। स्नान का जल है वो पीने के लिए रखेंगे। भगवान को वस्त्र पहनाएँगे, चंदन का टीका लगाएँगे, भगवान के सामने केले का फल रखेंगे, भगवान के सामने मक्खन मिश्री रखना है और साथ ही भगवान के सामने तुलसी के पत्ते चढ़ाएं, दीपक जलाएं। उसके बाद भगवान की जब पूजा कर लें, एकादशी की कथा का श्रवण करें। इन्दिरा एकादशी कथा का कथा में डालूँगा उसी दिन, आप जरूर सुनें। और साथ ही इस दिन सभी राशि वाले पितरों की पूजा जरूर करें। पितरों के नाम से पहले तर्पण करना है। लोटे में काले तिल डाल करके और हाथ में कुशा लेकर के ओम पितृ देवताभ्यो नमः, ओम पितृ देवताभ्यो तर्पयंताम, पितरों की तरफ मुख करके जल देना है। और फिर पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला के परिक्रमा दे करके आनी है। और पितरों के नाम से पंचग्रास निकालना है। पहला अग्नि का, दूसरा गौ का, तीसरा कुत्ते का, चौथा कौवे का, पांचवा पीपल वृक्ष का, और फिर ब्राह्मणों को भोजन कराएँ। एकादशी का व्रत रखें और व्रत का फल पितरों के नाम से समर्पित कर दें। फिर देखना कितनी जल्दी पितृ प्रसन्न होकर के आपकी किस्मत बदल देते हैं। इस दिन भगवान के सामने केले का फल रखना है। चावल की खीर नहीं बनानी। इस दिन सवा के चावल की खीर बनानी है, समा के चावल की, व्रत वाले चावल की। उसका भोग पितरों को लगाना है और भगवान के सामने भोग लगाना है। और ये खीर का प्रसाद, केले का फल आपको खाना है पितरों के सामने से। पितरों के सामने खीर रख के ओम पितृदेवताभ्यो नमः एक सौ आठ बार बोलेंगे। भगवान के सामने फल रख करके ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः एक सौ आठ बार बोलेंगे और ये सब प्रसाद खा लेना है। मेष राशि, वृषभ राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि, कुंभ राशि और मीन राशि। ये राशियाँ हैं जो इस दिन बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली और शुभ रहने वाली हैं। बड़ी एकादशी है, आपको पूजन ज़रूर करना चाहिए। भगवान किस्मत बदल देंगे और आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। और एकादशी का व्रत तो वैसे भी रखना चाहिए। उसमें भी पितृपक्ष की एकादशी है तो व्रत आप रखेंगे तो बहुत बड़ा लाभ आपको मिलेगा और आपकी मनोकामना पूरी होगी, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। पितृपक्ष में घर में कोई भी तामसिक भोजन आदि नहीं बनना चाहिए और किसी का अनादर नहीं करना है। इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।